आज मंगलवार है, बालाजी का वार है, ये सच्चा दरबार है, सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है।
आज मंगलवार है, बालाजी का वार है, ये सच्चा दरबार है, सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है।
चैत सुदी पूनम मंगल का जन्म वीर ने पाया है,
जन्म वीर ने पाया है।
लाल लंगोटा गदा हाथ में, सिर पर मुकुट सजाया है,
सिर पर मुकुट सजाया है।
शंकर का अवतार है, बालाजी का वार है, ये सच्चा दरबार है, सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है।
आज मंगलवार है, बालाजी का वार है, ये सच्चा दरबार है, सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है।
ब्रह्मा जी के ब्रह्म ज्ञान का बल भी तुमने पाया है,
बल भी तुमने पाया है।
राम काज शिव शंकर ने वानर का रूप धारिया है,
वानर का रूप धारिया है।
लीला अपरंपार है, बालाजी का वार है, ये सच्चा दरबार है, सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है।
आज मंगलवार है, बालाजी का वार है, ये सच्चा दरबार है, सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है।
बालापन में महावीर ने हरदम ध्यान लगाया है,
हरदम ध्यान लगाया है।
शाप दिया ऋषियों ने तुमको बल का ज्ञान भुलाया है,
बल का ज्ञान भुलाया है।
राम नाम आधार है, बालाजी का वार है, ये सच्चा दरबार है, सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है।
आज मंगलवार है, बालाजी का वार है, ये सच्चा दरबार है, सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है। रे ग म ग रे सा नी नी प सा।
राम जन्म हुआ अयोध्या में कैसा नाच नचाया है,
कैसा नाच नचाया है।
कहा राम ने लक्ष्मण से यह वानर मन को भाया है,
वानर मन को भाया है।
राम चरण से प्यार है, बालाजी का वार है, ये सच्चा दरबार है, सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है।
आज मंगलवार है, बालाजी का वार है, ये सच्चा दरबार है, सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है।
पंचवटी से सीता को जब रावण लेकर आया है,
जब रावण लेकर आया है।
लंका जाकर के तुमने सीता का पता लगाया है,
सीता का पता लगाया है।
अक्षय कुमार है, बालाजी का वार है, ये सच्चा दरबार है, सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है।
आज मंगलवार है, बालाजी का वार है, ये सच्चा दरबार है, सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है। रे ग म ग रे
Meghnath ने ब्रह्मपाश में तुमको आन फसाया है,
तुमको आन फसाया है।
ब्रह्मपाश में फंस करके ब्रह्मा का मान बढ़ाया है।
ब्रह्मा का मान बढ़ाया है।
बजरंगी बाकी मार है, बालाजी का वार है, ये सच्चा दरबार है, सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है।
आज मंगलवार है, बालाजी का वार है, ये सच्चा दरबार है, सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है।
लंका जलाई आपने जब रावण भी घबराया है,
जब रावण भी घबराया है।
राम लखन को आकर के माँ का संदेश सुनाया है,
माँ का संदेश सुनाया है।
सीता शोक अपार है, बालाजी का वार है, ये सच्चा दरबार है, सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है।
आज मंगलवार है, बालाजी का वार है, ये सच्चा दरबार है, सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है। आज मंगलवार है, बालाजी का वार है, ये सच्चा दरबार है, सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है। जय हनुमान जय हनुमान, संकट मोचन जय हनुमान। जय बालाजी जय बालाजी जय बालाजी।
हम हाथ उठा कर कहते हैं हम हो गए बजरंग बाला के,
हम हाथ उठा कर कहते हैं हम हो गए बजरंग बाला के।
हम हाथ उठा कर कहते हैं हम हो गए बजरंग बाला के।
हम हाथ उठा कर कहते हैं हम हो गए बजरंग बाला के।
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 हम हो गए बाला के।
हम हाथ उठा कर कहते हैं हम हो गए बजरंग बाला के।
हम हाथ उठा कर कहते हैं हम हो गए बजरंग बाला के।
बजरंग बली बड़े मत वाले,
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 भक्तों पे दया करने वाले,
भक्तों पे दया करने वाले,
प्रभु राम के मन में बसते हैं हम हो गए बजरंग बाला के।
हम हाथ उठा कर कहते हैं हम हो गए बजरंग बाला के।
अजी हम हाथ उठा कर कहते हैं हम हो गए बजरंग बाला के। जो इनका ध्यान लगाते हैं,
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 वो हर पल मौज उड़ाते हैं,
वो हर पल मौज उड़ाते हैं।
सदा मौज में हम तो रहते हैं हम हो गए बजरंग बाला के।
हम हाथ उठा कर कहते हैं हम हो गए बजरंग बाला के।
हम हाथ उठा कर कहते हैं हम हो गए बजरंग बाला के। कोई कष्ट न उसको आता है,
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 हर एक संकट टल जाता है,
हर एक संकट टल जाता है।
जो सुमिरन इनका करते हैं हम हो गए बजरंग बाला के।
हम हाथ उठा कर कहते हैं हम हो गए बजरंग बाला के।
हम हाथ उठा कर कहते हैं हम हो गए बजरंग बाला के।
हम हाथ उठा कर कहते हैं हम हो गए बजरंग बाला के।
हम हाथ उठा कर कहते हैं हम हो गए बजरंग बाला के।
हम हाथ उठा कर कहते हैं हम हो गए बजरंग बाला के।
श्री गुरु चरण सरोज रज, निज मन मुकुर सुधार। बरनउँ रघुवर बिमल जसु, जो दायक फल चार। बुद्धिहीन तनु जानिके, सुमिरो पवन कुमार। बल बुद्धि विद्या देहु मोहि, हरहु कलेश विकार। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहु लोक उजागर। रामदूत अतुलित बल धामा, अंजनी पुत्र पवन सुत नामा। महावीर विक्रम बजरंगी, कुमति निवार सुमति के संगी। कंचन वरन विराज सुवेसा, कानन कुंडल कुंचित केसा। हाथ वज्र और ध्वजा विराजे, कांधे मूंज जनेऊ साजे। शंकर सुवन केसरी नंदन, तेज प्रताप महाजगवंदन। विद्यावान गुणी अति चातुर, राम काज करिबे को आतुर। प्रभु चरित्र सुनिबे को रसिया, राम लखन सीता मन बसिया।
सूक्ष्म रूप धरि सियहि दिखावा, विकट रूप धरि लंक जरावा। भीम रूप धरि असुर संहारे, रामचंद्र के काज संवारे। लाय संजीवन लखन जियाए, श्री रघुवीर हरषि उर लाए। रघुपति कीन्ही बहुत बड़ाई, तुम मम प्रिय भरत ही सम भाई। सहस बदन तुम्हरो यश गावे, अस कहि श्रीपति कंठ लगावे। सनकादिक ब्रह्मादि मुनीषा, नारद सारद सहित अहिसा। जम कुबेर दिगपाल जाते, कवि कोविद कही सके काते। तुम उपकार सुग्रीवहि कीन्हा, राम मिलाय राजपद दीन्हा। तुम्हरो मंत्र विभीषण माना, लंकेश्वर भय सब जग जाना। जुग सहस्त्र जो जन पर भानु, लील्यो ताहि मधुर फल जानु। प्रभु मुद्रिका मेली मुख माही, जलधि लांघि गए अचरज नाही। दुर्गम काज जगत के जेते, सुगम अनुग्रह तुम्हरे तेते। राम दुआरे तुम रखवारे, होत न आज्ञा बिनु पैसारे। सब सुख लहै तुम्हारी सरना, तुम रक्षक काहू को डरना।
आपन तेज समारो आपे, तीनों लोक हाँकते कांपे। भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। नासै रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत बीरा। संकट ते हनुमान छुड़ावे, मन क्रम वचन ध्यान जो लावे। सब पर राम तपस्वी राजा, तिनके काज सकल तुम साजा। और मनोरथ जो कोई लावे, सोई अमित जीवन फल पावे। चारों जुग परताप तुम्हारा, है प्रसिद्ध जगत उजियारा। साधु संत के तुम रखवारे, असुर निकंदन राम दुलारे। अष्ट सिद्धि नौ निधि के दाता, असवर दीन जानकी माता। राम रसायन तुम्हारे पासा, सदा रहो रघुपति के दासा। तुम्हारे भजन राम को भावे, जन्म जन्म के दुख बिसरावे। अंत काल रघुवर पुर जाई, जहाँ जन्म हरि भक्त कहाई। और देवता चित्त न धरई, हनुमत से सर्व सुख करई। संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमिरे हनुमत बलबीरा। जय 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 हनुमान गोसाई, कृपा करहु गुरुदेव की नाई। जो सतबार पाठ करे कोई, छूटहि बंदी महा सुख होई।
जो यह पढ़े हनुमान चालीसा, होय सिद्धि साकी गौरीसा। तुलसीदास सदा हरि चेरा, कीजै नाथ हृदय महडेरा। कीजै नाथ हृदय महडेरा। पवन तनय संकट हरण, मंगल मूर्ति रूप। राम लखन सीता सहित, हृदय बसहु सुरभूप। ओ अंजनी लाला बली बलकारी, देव न दूजा संकट हारी।
महिमा तेरी बड़ी महान, मंगल मूर्ति जय हनुमान।
ओ शिव शंकर के अंश में आए, श्री हनुमान जी आप कहाए।
राम के सेवक बुद्धिमान, मंगल मूर्ति जय हनुमान।
ओ अजर अमर हो अंजनी नंदन, सारा जग करे आपका वंदन।
अद्भुत शक्ति अद्भुत ज्ञान, मंगल मूर्ति जय हनुमान।
ओ पर्वत जैसी आपकी काया, असंभव को संभव बनाया।
तुलसीदास भी करे गुणगान, मंगल मूर्ति जय हनुमान।
ओ नाम तेरा जो निश दिन ध्यावे, संकट कोई पास नावे।
तेज तुम्हारा सूर्य समान, मंगल मूर्ति जय हनुमान।
ओ किष्किंधा में सुग्रीव के संगी, भय नहीं माना कभी बजरंगी।
शिव शंकर का मिला वरदान, मंगल मूर्ति जय हनुमान।
ओ रघुकुल सेवा से रहनाता, काम राम का प्रभु तुम्हें भाता।
सेवा से ही मिले भगवान, मंगल मूर्ति जय हनुमान।
ओ जग के रक्षक बजरंग बाला, राम राम की रटते माला।
देव मुनि करते ध्यान, जय हनुमान बोलो जय हनुमान।
ओ जिसने हृदय में मूर्ति बसाई, उसके संकट हरे बलदाई।
रक्षक बन के किया कल्याण, मंगल मूर्ति जय हनुमान।
ओ पूरी की है राम की आज्ञा, अटल तुम्हारी रहे प्रतिज्ञा।
कभी छोटे कभी बने महान, जय हनुमान बोलो जय हनुमान।
ओ सिया राम भी करे बड़ाई, अंजनी सुत हर पीड़ पराई।
जाने सारा जगत जहान, मंगल मूर्ति जय हनुमान।
हो राम दूत कोई और न दूजा, जिसकी कल युग में हो पूजा।
उड़ते गगन में शक्तिमान, जय हनुमान बोलो जय हनुमान।
ओ बचपन में जब मारी उडारी, इंद्र देव को अचरज भारी।
टूटी हनु तो बने हनुमान, जय हनुमान बोलो जय हनुमान।
ओ शंकर सुवन हो राम के दासा, भक्तन की करो पूरी आशा।
चुटकी में करे काम आसान, मंगल मूर्ति जय हनुमान।
ओ भक्ति तुम्हारी को जग जाने, शक्ति ब्रह्मा विष्णु पहचाने।
तुमसे डरते दैत्य हैवान, जय हनुमान बोलो जय हनुमान।
ओ जैसा चाहा रूप बनाते, राम काज को कर के दिखाते।
रावण तक के कांपे प्राण, मंगल मूर्ति जय हनुमान।
ओ अर्जुन के रथ पे ध्वजा लहराई, कौरवों की सेना घबराई।
गरजे हो तुम बिजली समान, जय हनुमान बोलो जय हनुमान।
ओ त्रेता युग में चर्चा होई, हनुमान सा वीर न कोई।
ताकत का ना कोई अभिमान, मंगल मूर्ति जय हनुमान।
ओ पर्वत राज को तुमने उठाया, तिनके जैसा भार बनाया।
शक्ति देख के सब हैरान, जय हनुमान बोलो जय हनुमान।
ओ घूम घूम के लंका जला दी, राम की जय जयकार लगा दी।
देख के रावण हुआ परेशान, मंगल मूर्ति जय हनुमान।
ओ हृदय में सिया राम बसाए, अद्भुत अद्भुत खेल दिखाए।
संकट में पड़े चाहे खुद प्राण, जय हनुमान बोलो जय हनुमान।
ओ आपकी भोली भाली सूरत, विद्या बुद्धि ज्ञान की मूरत।
महावीर गुणी गुण की खान, मंगल मूर्ति जय हनुमान।
ओ प्रभु राम ने नाज किया है, अपने चरणों में स्थान दिया है।
लक्ष्मण जैसा करे सम्मान, जय हनुमान बोलो जय हनुमान।
ओ रघुकुल पे जब संकट आया, बिगड़ा कार्य करके दिखलाया।
सेवा में करे हाजिर जान, मंगल मूर्ति जय हनुमान।
ओ राम प्रभु के परम उपासक, माँ सीता के शोक के नाशक।
दया के सागर कृपा निधान, जय हनुमान बोलो जय हनुमान।
ओ शरणागत के सब सुखदाता, कमल सिंह के भाग्य विधाता।
भक्ति रस का दो हमें ज्ञान, जय हनुमान बोलो जय हनुमान। जय बालाजी जय बालाजी जय मेहंदीपुर धाम, भक्तों की तुम रक्षा करते बिगड़े बनाते काम।
बुला लो बुला लो बुला लो मेहंदीपुर वाले,
बुला लो मेहंदीपुर वाले,
बुला लो मेहंदीपुर वाले,
बुला लो मेहंदीपुर वाले।
सुना है तेरे खेल निराले,
सुना है तेरे खेल निराले।
बुला लो बुला लो बुला लो मेहंदीपुर वाले,
बुला लो मेहंदीपुर वाले।
बड़ा ही प्यारा तेरा दर है,
बड़ा ही प्यारा तेरा दर है,
सबका यहाँ कटता संकट है,
सबका यहाँ कटता संकट है।
संकट मोचन नाम तिहारा,
संकट मोचन नाम तिहारा,
कहते दुनिया वाले बुला लो बुला लो बुला लो मेहंदीपुर वाले,
बुला लो मेहंदीपुर वाले।
किस्मत के पट खोल दो मेरे,
किस्मत के पट खोल दो मेरे,
कर दो गम के दूर अंधेरे,
कर दो गम के दूर अंधेरे।
अपने भक्तों के हर दुख को,
अपने भक्तों के हर दुख को,
बाबा टालने वाले बुला लो बुला लो बुला लो मेहंदीपुर वाले,
बुला लो मेहंदीपुर वाले।
बल में सबसे तुम बलशाली,
बल में सबसे तुम बलशाली,
कोई न तुम सा शक्तिशाली,
कोई न तुम सा शक्तिशाली।
भक्तों के हर काम को बाला,
भक्तों के हर काम को बाला,
तुम ही करने वाले बुला लो बुला लो बुला लो मेहंदीपुर वाले,
बुला लो मेहंदीपुर वाले।
मनोजवम मारुततुल्य वेगम जीतेंद्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयूथमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। बोलिए भगवान श्री रामचंद्र जी महाराज की, बोलिए बजरंग बली महाराज की।
भक्तजनों, गोस्वामी तुलसीदास जी ने रामचरितमानस में सुंदरकांड के माध्यम से मेरे हनुमान जी की अनेकानेक लीलाओं का वर्णन किया है, जिसे आप सभी ने पहले भी सुना है, देखा है और पढ़ा भी है, तथा श्री राम जी की और हनुमान जी की कृपा भी प्राप्त की है। परंतु आज मैं इस संगीतमय गाथा के माध्यम से आपको श्री हनुमान जी के बालापन की कुछ गाथाएं सुनाने जा रहा हूं, जिसे सुनकर आपको ज्ञात हो जाएगा कि किस तरह बजरंगबली हनुमान जी बचपन से ही प्रभु श्री राम के अनन्य भक्त थे और उनका जन्म ही प्रभु श्री राम जी के काज संवारने हेतु हुआ था। तो आइए सुनते हैं भक्तों, बड़ी ही श्रद्धा के साथ श्री हनुमान जी के बालापन की ये पावन संगीतमय कथाएं। हम हनुमान के बाल रूप की कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं। बालापन से ही वो कैसी लीला दिखलाते हैं, हम कथा सुनाते हैं। हम बाल रूप हनुमान के चरणों शीश नवाते हैं, चरणों शीश नवाते हैं। हम हनुमान के बाल रूप की गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं।
हे राम भक्त हनुमान, हम करते तुम्हें प्रणाम। हे राम भक्त हनुमान, हम करते तुम्हें प्रणाम।
श्री हनुमान जी के बालापन की पहली पावन पवित्र कथा है कि कैसे मारुति बजरंगी का नाम हनुमान पड़ा था। जी हां भक्तों, श्री हनुमान जी के चरणों का ध्यान लगाते हुए आइए सुनिए मेरे साथ ये पावन कथा। एक दिन की बात है भक्तों, बाल मारुति की सुबह सुबह आंख खुल गई, भूख लगाई थी। इधर उधर माता अंजनी को देख रहे हैं, किंतु माता अंजनी किसी आवश्यक कार्य से महलों से बाहर गई हुई थी। करें तो क्या करें कि तभी झरोखे से बाहर उगते हुए सूर्य पर मारुति की दृष्टि पड़ती है। मारुति ने सोचा, अवश्य ही यह नारंगी रंग का कोई मीठा रस से भरा हुआ फल है।
उस फल को खाने की इच्छा लेकर बाल मारुति ने एक ऊंची छलांग लगाई भक्तों, और चल पड़े आकाश मार्ग से उगते सूर्य का भक्षण करने। मार्ग में क्या क्या हो रहा है, कैसी कैसी लीलाएं दिखा रहे हैं बाल मारुति, आइए भक्तों सुनते हैं। सूर्य देव को खाने बजरंग नभ को धाए, राहु केतु रोकने आए रोक न पाए। उड़ते उड़ते सूर्य देव के पास में आए हैं, सूर्य देव बजरंग को देखे और चकराए हैं। सूर्य देव को मुख में डाला और निगल लिया, सारे जग में भक्तों फिर अंधियारा फैल गया। सृष्टि में छाया था भक्तों घोर अंधेरा है, देवी देवताओं ने मिलकर बजरंग घेरा है। सारे मिलकर बजरंग को फिर तो समझाते हैं, बजरंग को समझाते हैं। हम बाल रूप बजरंग बली की गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं।
हे राम भक्त हनुमान, हम करते तुम्हें प्रणाम। हे राम भक्त हनुमान, हम करते तुम्हें प्रणाम।
बाल रूप बजरंग श्री सूर्य देव का भक्षण करने उनके सन्मुख जा रहे हैं। मार्ग में उन्हें रोकने हेतु राहु केतु आए, परंतु वो नहीं जानते थे कि ये जो नन्ना सा वानर रूप में बालक है, ये कोई साधारण बालक नहीं, साक्षात भगवान रुद्र का अवतार है। सो वो उसे रोक नहीं पाए। श्री हनुमान जी उड़ते हुए सूर्य देव के सन्मुख आ गए। सूर्य देव भी बाला बजरंगी को देखकर हैरत में हैं कि तभी बाल मारुति ने सूर्य देव को पकड़ा और उन्हें अपने मुख में रखकर निगल लिया। हाहाकार मच गया भक्तों, सृष्टि में अचानक फिर से अंधेरा फैल गया।
इससे पहले कोई कुछ समझ पाता, सभी देवी देवता बाल मारुति के सन्मुख आ गए और उसे समझाने का प्रयास करने लगे। परंतु बाल मारुति तो बालापन से ही हटी थे, सूर्य देव को मुक्त नहीं किया उन्होंने। अब इंद्र एरावत पर चढ़कर आया भक्तों, और क्रोध में उन्होंने वज्र का प्रहार बाला बजरंगबली की ठोड़ी पर किया। वज्र के प्रहार से मूर्छित होकर बाल मारुति गिर पड़े और मूर्छा में खो गए। जब पवन देव को यह बात पता चली, अत्यंत क्रोधित हुए और तत्काल प्रभाव से प्राण वायु रोक दी। तब त्रिदेवों ने जाकर पवन देव को समझाया, यदि तुम प्राण वायु रोक दोगे तो सारी सृष्टि के जीव जंतुओं का अंत हो जाएगा। उधर बजरंग की मूर्छा भी टूट गई। सबने समझा बुझाकर सूर्य देव को मुक्त करवाया। इधर पवन देव ने प्राण वायु छोड़ी, सृष्टि में सांस में सांस आ गई। सभी देवी देवताओं ने मिलकर बाल रूप बजरंग को अनेकानेक वरदान और शक्तियां प्रदान की। भगवान शिव ने टूटी हुई हनु के कारण उनका नाम हनुमान रखा। तभी से भक्तों बाला बजरंग बली को हनुमान जी के नाम से जाना जाता है। देवी देवता मिलकर बजरंग को समझाते हैं, सूर्य देव को मुक्त करो उनको बतलाते हैं। क्रोध में इंद्र देव ने ठोड़ी पे था वज्र मारा, मूर्छित होकर गिर गया था फिर बजरंग बेचारा। पवन देव ने क्रोध में आकर वायु रोक दी, त्रिदेवों ने समझाया तो वापस छोड़ दी। मूर्छा टूटी सूर्य देव को मुक्त कराया है, टूटी हनु से हनुमान के नाम को पाया है। देवी देवताओं से हनुमत शक्ति पाते हैं, ढेर वरदान वो पाते हैं। हम बाल रूप बजरंग बली की गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं।
हे राम भक्त हनुमान, हम करते तुम्हें प्रणाम। हे राम भक्त हनुमान, हम करते तुम्हें प्रणाम।
दूसरे बाल रूप की पावन कथा है कि कैसे बाल रूपी हनुमान जी के मन में बाल रूपी श्री राम प्रभु के दर्शन करने की इच्छा प्रकट हुई और इस हेतु उन्होंने क्या क्या प्रयास किए। बात तब की है भक्तों, जब श्री हरि नारायण विष्णु ने राम रूप में श्री दशरथ जी के यहाँ अयोध्या में जन्म ले लिया था। उनके साथ साथ उनके तीन भाई भी जन्मे थे, भरत, लक्ष्मण और शत्रुघ्न। सारी सृष्टि में चारों भाइयों की जय जयकार हो रही थी। ऐसे में प्रभु श्री राम जी की ख्याति बाल हनुमान के कानों में भी पड़ी। उनका मन बाल रूपी प्रभु राम का दर्शन करने हेतु मचल गया, परंतु अयोध्या जाएं तो जाएं कैसे? ऐसे में उनके मन में एक विचार घर किया भक्तों, पहुंच गए अपने स्वामी, अपने महारुद्र भगवान शिव जी के पास। चरणों में नतमस्तक होकर अपने हृदय की बात भगवान भोलेनाथ को बता दी। भगवान भोलेनाथ पहले तो समझे कि बाला बजरंगबली कोई उपहास कर रहे हैं, परंतु जब श्री हनुमान जी ने अपनी हठ न छोड़ी, तब भगवान शिव मंद मंद मुस्काते हुए उनका मिलन बाल रूपी प्रभु श्री राम से करवाने के लिए उपाय सोचने लगे। सोचते सोचते उनकी आंखों में चमक आ गई भक्तों, क्योंकि वो स्वयं भी प्रभु राम जी के अनन्य भक्त थे। वो भी बाल रूप में श्री राम जी के दर्शन करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने एक अनुपम अनोखा उपाय सोचा भक्तों। वो उपाय क्या था? आइए भगवान शिव, भगवान श्री राम जी तथा भगवान श्री बजरंगबली के चरणों का ध्यान लगाते हुए सुनते हैं आगे की कथा। मन की बात बताने शिव के पास में आए हैं। शिव शंकर ने बात सुनी, मन में मुस्काए हैं। राम दर्श की हनुमान जी हठ लगाए हैं। शिव शंकर जी राम मिलन की जुगत बनाए हैं। स्वयं मदारी बन गए हनुमत वानर बनाए हैं।
डमरू बजाते दोनों अयोध्या नगरी में आए हैं। दशरथ महल के बाहर दोनों खेल दिखाते हैं। राम दरस को दोनों के नैना तरसे जाते हैं। डमरू की आवाज सुनी प्रभु बाहर आते हैं, राम जी बाहर आते हैं। हम बाल रूप बजरंग बली की गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं।
हे राम भक्त हनुमान, हम करते तुम्हें प्रणाम। हे राम भक्त हनुमान, हम करते तुम्हें प्रणाम।
भगवान शिव ने अनोखा ही उपाय सोचा था भक्तों। स्वयं तो बन गए मदारी और बाला बजरंग बली को बना दिया नाचने वाला बंदर। दोनों डम डम डमरू बजाते नाचते गाते अयोध्या महल के द्वार पर पहुंच जाते हैं। डमरू की ध्वनि सुनकर चारों भाई माता पिता और दास दासियों सहित महल के झरोखे पर आ जाते हैं। बाला रूपी बजरंग जो वानर के रूप में हैं, नाचते नाचते प्रभु श्री राम को देखते हैं। बाल रूप में प्रभु राम भी अपने अनन्य भक्त को देखते हैं। नैनों से नैन मिले हैं भक्त और भगवान के, मन में प्रेम के भाव जाग जाते हैं। नाचते नाचते वानर बने बजरंग बाल रूपी श्री राम जी की गोद में चढ़ जाते हैं। श्री राम जी भी बड़े ही प्रेम से अपने भक्त के सिर पर हाथ फिराते हैं। मन ही मन में भक्त और भगवान की बातें हो रही हैं। हे हनुमान, अब लीला दिखाने का समय आ गया है। थोड़े ही समय के पश्चात मैं लीला करते हुए ऋषि मूक पर्वत पर आऊंगा, वहां तुमसे मेरी पुनः भेंट होगी। उधर मदारी बने भगवान शिव भी बाल रूपी राम जी के दर्शन करके कृतार्थ हो गए हैं। नैनों से प्रेम के अश्रु बह रहे हैं। प्रभु श्री राम ने और अन्य तीनों भाइयों ने दोनों हाथ खोलकर मदारी बने भगवान शिव और वानर बने श्री बजरंग बली को ढेर सारे उपहार, खाने को फल इत्यादि दिए और उन्हें वहां से सप्रेम विदा किया। डम डम डमरू बजाते हुए, छम छम नाचते हुए बजरंग बली भगवान और भगवान शिव वहां से अपने अपने लोक को वापस आ जाते हैं।
डमरू की आवाज सुनी प्रभु बाहर आए हैं, देख मदारी वानर को रघुवर हर्षाए हैं। नाचते नाचते हनुमत प्रभु की गोदी में आते हैं, गोद बिठा के प्रेम से सिर पे हाथ फिराते हैं। मन ही मन में भक्त और भगवान मिल रहे, शंकर भी प्रभु दर्शन पाकर मन में खिल रहे। लीला जब प्रारंभ होगी तो पुनर्मिलन होगा, हे हनुमान तेरा मेरा जल्दी ही मिलन होगा। राम के दर्शन पाकर दोनों वापस जाते हैं, दोनों वापस जाते हैं। हम बाल रूप बजरंग बली की गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं।
हे राम भक्त हनुमान, हम करते तुम्हें प्रणाम। हे राम भक्त हनुमान, हम करते तुम्हें प्रणाम।
फिर समय का पहिया घूमता रहा भक्तों। कालांतर में प्रभु राम ने अपनी लीला प्रारंभ की और मां सीता के हरण के पश्चात श्री राम जी और हनुमान जी का पुनर्मिलन हुआ और अपने स्वामी प्रभु राम जी की लीला के प्रमुख पात्र बने श्री हनुमान जी ने अपने स्वामी के हर कारज को संवारा। चाहे मूर्छित लक्ष्मण के प्राण बचाने हेतु बूटी का लाना हो, चाहे अहि रावण की कैद से दोनों को मुक्त कराना हो, चाहे वैकुंठ से गरुड़ जी को लाकर श्री राम जी और लक्ष्मण जी का नागपाश कटवाना हो, चाहे समुद्र को लांघकर लंका को जलाकर मां सीता की सुधि को लाना हो, प्रभु श्री राम जी ने भी अपने अनन्य भक्त हनुमान को अपने हृदय से लगाया तथा भाई भरत के समान उन्हें स्नेही बनाया। अब प्रभु राम जी रावण को मारकर अयोध्या में लौट आए हैं भक्तों, और सभी को कुछ न कुछ सेवा मिली है। श्री हनुमान जी ने भी प्रभु श्री राम के चरणों की सेवा ले ली है। श्री हनुमान जी की प्रशंसा करते हुए प्रभु राम कहते हैं, हे हनुमान, तेरे जैसा राम भक्त कभी हुआ न होगा हनुमान, कभी हुआ न होगा।
समय कपैया घूमा रघुवर लीला दिखाए, सीता को खोजत खोजत वो बन बन धाए। हनुमान और रघुवर का फिर पुनर्मिलन हुआ, भक्त और भगवान का अद्भुत संगम देखो हुआ। रघुवर राम के हनुमान ने हर कारज सारे, राम जी भी कहते तुम मुझको भरत सम प्यारे। रावण मार के रघुवर भक्तों अयोध्या आए, हनुमान जी ने फिर चंदन तिलक लगाए हैं। हनुमान जी राम की सेवा करते जाते हैं, सेवा करते जाते हैं। हम बाल रूप बजरंग बली की गाथा गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं।
हे राम भक्त हनुमान, हम करते तुम्हें प्रणाम। हे राम भक्त हनुमान, हम करते तुम्हें प्रणाम।
भक्तजनों, मेरे हनुमान जी को मंगलवार अति प्रिय है, इसीलिए श्री हनुमान जी की कृपा प्राप्त करनी हो तो हर मंगलवार को भगवान बजरंग बली के मंदिर में जाइए, उन्हें सिंदूर का चोला अर्पित कीजिए, लाल पुष्प से उनका आराधन कीजिए, मोदक लड्डू बूंदी का भोग लगाकर उन्हें प्रसन्न कीजिए, हनुमान चालीसा गाइए, बजरंग बाण का पाठ कीजिए। फिर देखिए आपको श्री हनुमान जी की कृपा तो प्राप्त होगी ही, उनके साथ साथ उनके आराध्य उनके स्वामी प्रभु श्री राम जी भी जीवन पर्यंत आप पर कृपालु बने रहेंगे। तो मेरे साथ एक बार सच्चे हृदय से बोल दीजिए, बोलिए प्रभु श्री रामचंद्र जी महाराज की, बोलिए श्री बजरंग बली महाराज की।